तो तू है, तू क्या समझता है, मैं तुझे पहचानूंगा नहीं, मैं समझ गया, तू वही भूत है ना, जिसने मुझे पेड से बान दिया था, इस बार बेश बदल कर आया है, नीचे आ, आ नीचे, तू नीचे आता या मैं उपर आऊं। भूत? अच्छो, मैं भूत बन गया हूँ, और मुए पतो भी न चली तेल लगाए के, क्या सोच रहा है, हैं, क्या सोच रहा है, तू मुझे बेबकूप नहीं बना सकता? भाईया, मैं तो जिन्दो आदमी हूँ, मरो ना हूँ, तुम मुए भूत बना रहे हूँ, मैं ना हूँ भूत, अम्मा की सोगंद? भाई, तू मुझे पागल समझता है, जो तू कहेगा मैं मान लूँगा, तू भूत है, भूत, वही भूत है ना भाईया, मैं साच बूल रहे हूँ, मैं तो जिन्दा आदमी हूँ, लग तो नूईरा है, जैसे ये जिन्दा हो, अच्छा तो अपना नाम बता, मैं तो लुका हूँ, तुम कौन हो, का नामे तुम्हारो तेल लगाए के? मैं सेख चल्ली हूँ, हाँ, सेख चल्ली, अपनी सुस्राल में फटा पाजामा पहन कर गया था, कम्मो का लुका, है, हो ना वही लुका, रिंकी, मैं आएगो, तो कु केला लेके आए हूँ, तेल लगाए के, हाँ, मैं वही लुका हूँ, तेल लगाए के, भाई जाने एक बात बताओ, पूछो जी, तुम सुस्राल म साइकल के लिए रुके थे, मिल गई, भाईया, जोर तो पूरे करे तेल लगाए के, पनसी भी खराम निकरो तेल लगाए के, कैसे, साइकल तो बड़ी चीज है, साइकल को फोटू भी ना दियो तेल लगाए के, ढरते और निकार दिये, अच्छा, तभी तुम पेड़ पर रहने लगे यो, तब से ही सुरू कर दिया, तुमने पेड़ पर रहना, कहा जाओं क्या करूं भाईया, बुरा हुआ भाई तेर साथ लुक के, अम्मा ने तो बहुत ही मने करी, मैंने एक ना मानी, ससरार कू चलो गयो, अब घर कैसे जाओं, अम्मा बहुत ही मारेगी, डर क ये मारे पेड़ पर ही रहूं, चिंता मत कर, हैं, चिंता मत कर, मैं हूँ न, मैं हूँ, चल मेर साथ, यार मैं सोच रहा हूं, कहा सोच रहा हूं भाईया, अरे सोचने तो दे, मैं सोच रहा हूं, कहम दोनों मिलकर कोई बिजनिस कर ले, अरे हा, ये तो ठीक सोची, पर का बिजनिस करें तेल लगाए के, मेरे दिमाग में हजार आइडिय हैं, तो निगारो जल्दी तेल लगाए के, ऐसा करते हैं, फिल्म बनाने का काम सुरू कर देते हैं, अब तो घर घर में लोग फिल्म बना रहें, फिल्म, पतो है, तो कितने रुपय लगें फिल्म बनाने में, और हमारे पास फूटी कोडी भी ना है, अवे अपना पैसा लगा कर विजनिस किया तो क्या किया, अरे मजा तो उसमें है, दिमाग हमारा पैसा दूसरों का, और लग पती हम, अच्छा हो कोई मी जान बिठाएंगे हाँ कोई मी जान बिठाएंगे चलो चैर कू भईया भईया भईशा कू कमाएंगे हो कोई मी जान बिठाएंगे अच्छी सी जग्य पै भाई ये दफ्तर हम बनाएंगे दफ्तर के उपर एक सुन्दर बोड हम लगाएंगे दफ्तर की खातिर बढ़ियासी कुर्सी मेज मगाएंगे गेट सी से का लगाएंगे एव करेंगे पूर तरकी जब ही पाएंगे हो कोई मीजान बिटाएंगे हाँ कोई मीजान बिटाएंगे जो भी काम मांगने आवे वाकू हम बस लाएंगे पास बिठाई के धीरे धीरे वाकू हम समझाएंगे काम मिले गोदाम लगेंगे सब कू पाठ पड़ाएंगे हो फेर ना हम शर्माएंगे दुनिया पैसा ले केंडो ले वाय कब जाएंगे हो कोई मीजान बिटाएंगे हो कोई मीजान बिटाएंगे कर गर में अब धन्दे चल रहे फिलम बनाने के गली गली में हीरो डोले नए जमाने के हमका इनते पीछे हैं भाई बिलकुल ना शर्माने के हमका इनते पीछे हैं भाई बिलकुल ना शर्माने के हो नोट हम खूब कमाएंगे मीटे सर में सुसील सोनो टैक में गाएंगे हो कोई मीजान बिटाएंगे हा कोई मीजान बिटाएंगे कोई पागल ढूंड लियो जो हमें रिपा देगो ठिकाने लगाने को दुनिया में एक तुमी समझदार हो और तो सब मूर रखें तिल लगाए के अब है मेरी बात सुन सुना पूरी बात सुनी नहीं बखना सुरू कर दिया अब बता देओ हम अपना इस्तहार छबाकर लोगों में बाण देंगे ठीक जिसमें लिखा होगा सीग्र चाहिए हीरो हीरो विलेन कॉमेडियन गीतकार संगीतकार जूनियर कलाकार अगेरा बगेरा वो भी सब नए अब जो भी हमारे यहां आएगा हम उससे चांस देने के बदले पैसा मागेंगे बहुत ही ठीक तेल लगाए के आज कल फिल्म में चांस पाने के लिए लोग हाथों में पैसे लेकर घूमते हैं समझा कुछ बात तो तेरी ठीक है पर पीछे का होएगो जब जनता हमें जान जाएगी तेल लगाए के अवे दुनिया तो मुझे बेब कूप समझती है और तु मुझे से भी बड़ा बेब कूप है बाद की बाद में सोचेंगे जो लोग पहले की सोचते हैं वो ही तरक्के करते हैं इसलिए आगे की सोच आगे की पीछे की छोड़ ठीक है भाईया जैसा तुम ठीक समझो मैं तो तुम्हारे संगू तेल लगाए के हम् ये हुई ना बात चलो प्रोग्राम तयार करते हैं चलो भाईया सेख जी तुम्हारो ये आइडिया तो बहुत ही ठीक रहे हो तेल लगाएके अवे देखता जा देखता जा हम ते मिलने कू पब्लिक लाइन लगाके ठाडिये बहुत ही भीड है भार कैसे स्मारोगे तेल लगाएके अभी तो सुरुवात है सुरुवात ये लोग ही हमें लखपती और करोडपती बनाएंगे ये ही लोग देखता जा तू अच्छा ये बता अब तक कितना पैसा है कट्टा हो गया है दो किलो पे तराजू जुग रही है गिंती ना करी मैंने तिल लगाए के तुम कहो तो दुबारा तो लंगो तिल लगाए के नई नई इसके कोई जरूरत नहीं है भेजो एक एक करके भेजना जी सहाब नमस्ते सहाब नमस्ते नमस्ते आओ बैठो बोलो जी मुझे तो आप हीरो बना दो हीरो? अब आज सकल देखी है सीशे में हीरो बना दो हीरो बनूँगा आया हीरो बनने मैं इतनी आफ़त कूट रहा हूँ मैं पागलूँ और हीरो तुझे बना दूँ मूर कहीं का जब भी फिलम बनाऊंगा ये रोल तो मैं खुद करूँगा ये रोल नहीं किसी को देने वाला देख भाई बोल देगा रुपे तो आप पचास की जगा साथ हजार ले लो पर बनूंगा हीरो ही ठीक है तो ठीक है तुम उन साब के पास में रुपे जमा करा दो और समझो हीरो बन गए ठीक है जी साब पैसे लाओ जी लाओ जी लाओ भाईया नसीब को बड़ो धनीये तू तेल लगाए के साब कैसे कितने आदिमी आए या रोल के लईया बाबु जी ने सब तेनाई कर दई तुम ते हां कर दई बस तुम्हारी तो किसमत बदल गई दिन फिर गए अब तो तेल लगाए के समझो भागदोण बढ़ गई यासते साब हमें तो आपका ही यासरा है पूरा पूरा अब जाओ आप तेल लगाए के नमस्ते साब ठीक है ठीक है तेल लगाए के बड़ो आयो हीरो बनने वारो अरे जब हमें तेरी का ज़रूते तेल लगाए के क्या मैं अंदर आ सकती हूँ मैं आप से ही पूछ रही हूँ मैं आ जाओ जी हाँ आओ आओ बैठो मैंने तो तुम्हे देखते ही फैसलो कर लियो तुम ही बनोगी मेरी हीरोईन हें वा बेटा वा सोचू मैं मेहनत में करूँ और हीरोईन को तु ले जा बेटा मैं भी सेख चिल्ली हूँ सेख चिल्ली ऐसा वैसा नहीं क्या पिएंगी आप चाय, दूद, कौफी मठा या कुछ और बताईए क्या लेना पसंद करेंगी ये कुछ नहीं मैं तो एक रोल चाहती थी आपकी फिलम में अपनोंने मुझे हीरोईन बनाने का फैसला करे लिया तो मैं भी पीछे नहीं क्यो नहीं चाले तेरा बाब भी कभी हीरो बना था हैं, ज़े तू बनेगा तुझे तो इसी हीरोईन का बाब बनाऊंगो बाब तो मुझे कितने पैसे जमा करने होंगे एक भी ना, एक भी ना तुम्हे पैसा जमा करने का जोरते तुम्हे तो फिरी में हीरोईन बनाऊंगो का नाम है तुमारा? मेरा नाम है रंगीली कितनों अच्छो नामे तिल लगाए की राजी हो ले बेटा राजी हो ले बताऊंगा अब मैं जाओ जी आपका रोल पक्का पक्का जी आपका रोल आप जा सकती है थोड़ी देर पीछे चली जईयो मैं एक जी सो लगरो क्या कुछ नहीं जी कुछ नहीं आप जाईए क्यों बे लड़की को देखता ही पागल हो गया है हीरोईन बनाएगा अब कौनची फिलम बना रहे आए तू मैं तो नो कहनी चाहरे हो तुम बहुत अच्छी हो पतो न भूमे ते का निकर गई अकल तो है नहीं सोच समझ कर बोला कर कहीं ऐसा ना हो करोड़ पती बनने से पहले ही हमारी पोल खुल जाए समझाया समझाऊं समझ गयो अब ना काँगो काई ते अच्छी हो अच्छी हो अच्छी हो अरे मैं तो बर्वाद है गोरे अरे उनको पैसा देने के लाइया में तो अपने बैंक को एकाउंट खतम करके लायो हो अरे मैं तो अपनी बीबी के गहने बेज कर पैसे लायो हो तुम अपना रोना धोने बंद करो मैं तो तुम सबसे ज़्यादा बर्वाद हुई हूँ पीक्चर में काम करने के लालच में मैंने जो पैसा जमा किया तो वो पैसा मैं अपने पती को बेज कर लाई थी अब मैं कहां जाओं मैं तो लुटिकी मैं बरबाद होगी मेरा क्या होगा कोई बात नहीं कोई बात नहीं रोने से कुछ नहीं होगा अल्ला पर भरोसा रखिये अल्ला मियां दूसरा दे देगा मैं हूं न एसा मैंने क्या कह दिया जो ये मोतरमा नाराज हो गई मैं भी तो अपनी बीबी को बेच कर पैसा ला था मैंने तो ये सोचा था इनका और मेरा दुख एक ही है अब क्या करें अरे करना क्या है उनको ढूढेंगे और अपना पैसा बसू लेंगे ये ठीक रहेगा चलो जी चलो जी ये ठीक रहेगा आजा आजा अम्मी कहां हो तुम कौन है तू कहां था इतने दिनों तक और ये कौन है अम्मी ये मेरा दोस्त है हाँ दोस्त है ये मेरा हम दोनों एक साथ मिलकर ही काम करते हैं लो एक क्या कम था जो दूसरा भेज दिया लमिया ने अम्मी यह बहुत अच्छा है हाँ हाँ तेरे जैसा ही होगा जैसा तू है अम्मी अम्मी समझदार हो गया हूँ हाँ पहले जैसा नहीं रहा ठीक है यह बता तू था काम तक मैं तो काम की तलास में गया था तो मिला कोई काम हां मैं ये देखा पैसे कमा कर लाया हूँ अरे मेरे दोनों लाडले बेटे कितनी अच्छे है अपनी अम्मी का कितना ख्याल रखते है पम्मी तुम कितनी अच्छी हो है नि तेल लगाए के ओए पम्मी ना अम्मी बोल अम्मी पम्मी? अब पम्मी ना अम्मी, अम्मी जान बैठो मैं कुछ खाने को लाती हूँ मेरी अम्मी बहुत अच्छी है, हाँ, बस कभी-कभी जाडू से मारती है जाडू से? हाँ, वैसे बहुत अच्छी है, हाँ, अल्ला मियां सब को ऐसी अम्मी दे लो बेटा, तुम दोनों खाना खाओ और मैं पाने लाती हूँ अम्मी जान, अब मुझे वापस जाना है क्यों बेटा? रुको दो-चार दिन पम्मी जान, उन्ने सहर में लएओ काम सुनू करेओ बस वही जाएंगे, तुम अल्ला मियाते कीजो हमारों काम खूब चले फिर तो हमारी जीवन में खूब पैसा हूंगे बेटा, मेरी तो दुआ सदा तुम्हारे साथे तुम खूब कमाओ, अच्छे बनो, नेक बनो अच्छो अम्मी, अब हम चलते हैं ठीक है, जल्दी वापस आएंगे और तुम्हारे लईया भव भी लेके आएंगे, हाँ जाओ बेटा जाओ, अपने कामें खूब तरक्की पाओ भूयो सारे सहर में रुका, सेख चिल्ली संग है लुका मत समझो ऐसो वैसो, ये तो है पूरो भुका पूयो सारे सहर में रुका, सेख चिल्ली संग है लुका मत समझो ऐसो वैसो, ये तो है पूरो भुका आओ तुम्हे दिखलाओ में अपने नजारे संगलू को अगे धाद है न्यारे आओ तुम्हे दिखलाओ में अपने नजारे संगलू को अगे धाद है न्यारे रन गूप चमे जब यारो हम दोनों पी में हुका पूयो सारे सहर में रुका, सेख चिल्ली संग है लुका मत समझो ऐसो वैसो ये को है पूरा भुका प्यारन को ये यार है प्यारो तुस्मन कुयन सदा पचार हो जो यारन को ये यार है प्यारो तुस्मन कुयन सदा पचार हो जो याकु आख दिखावे वकिटार पे मारे मुका पूयो सारे सहर में रुका, सेख चिल्ली संग है लुका मत समझो ऐसो वैसो ये को है पूरा भुका नाची गामी संबे हसामी में दिल में नयो रंद जमामी नाची गामी संबे हसामी में दिल में नयो रंद जमामी करत सील जो कविताई पावे दो पूरो तुका उलो सारे सहर में रुका, सेख चिल्ली संग है लुका मत समझो ऐसो वैसो ये को है पूरा भुका सेख मिया, चलो घूमने चलना है भहु दिनाते घर में परे-परे मनना लग रहे हो हाँ हाँ, क्यों नहीं, ताकि बाहर कोई हमें पेंचानल जाए और अपना पैसा वसूल करने के लिए हमारे कपड़ पाड़ डाले अवे जब तक पब्लिक सांत नहीं हो जाती, हमें भूल नहीं जाती तब तक यहीं पड़े रहो चुपचाप सेख जी, सेख जी, अरे घर में सेख जी है क्या यह कोणा मेरा, कहीं कोई करज आतो नहीं तू ऐसा कर, जल्दी लंबा होकर लेड जा, बागी मैं समाल लूँगा हाई अल्ला, अरे यह क्या हो गया, अरे यह तो अनर्थ हो गया यह कैसे हुआ सब, जैसे सब कहो था, वैसे ही हो गया जी अच्छा जी, कोई सक है क्या, नहीं जी सक कैसा, अजानक हुआ क्या नहीं, पूरे पिलान के साथ हुआ, कमीना कैसे कैसे सवाल किये जा रहा, यहां तो लाज पड़ी है और वो पुलिस की तरह सवाल पूछ रहा है, कैसे हुआ, कव हुआ अला मिया इसको भी उठा ले अवे पागल हो गया, लाज भी कभी जिंदा होती है अवे बावले दो घंटे से एक ही करवट पड़ी है, लाज थकेगी नहीं क्या अवे जब लाज थकेगी तो क्या करवट भी नहीं बदलेगी पड़े-पड़े थक गई, इसलिए करवट बदलनी होगी इसमें क्या है रानी की बात है, हिली-हिली तो ये बात है, यार को भगाने के लिए अच्छा तरीका निकाला है तुमने पर मैं भी पूरा हूँ, आसानी से भागने वाला नहीं हूँ अच्छो, न्यों बता, कैसे आयो, और कब तक टिक हैगो, अकेली आयो, दिल लगाए के? अकेला मैं के जाता हूँ, एक और है उच्छा भी बुला ले आजा भाई आजा एलै मैं तो आगई सод समधर पार में तेरे पीछे पीछे आगई मैं तेरे पीछे पीछे आगई ओजूली मी मेरी जान अरे, सुन्ना रही आगया ओजूली मी मेरी जान तेरे कदमों के नीच आगई है यह कुर्थव है वो तो ठीक है पर यह है कौन यह मेरा कर्तव है अवे यह तेरा ही कर्तव हो सकता है मैं इसका नाम पूछ रहाऊं इसका नाम ही तो कर्तव है अच्छो, यहां को नाम करता वे, यह तो साच माच को करता वे प्यार में दिल पे मार्द गोली, लेले मेरी जाँ आ हाई तो मार्द ना गोली, घबरा काई को रिया है ऐसे कब से उत दिल लगाई के? मैं बच्पन से यहां कब तक रहोगी? तुम गए साथ देर्न का वादा करो मैं युही मस्तर ना गाम्या सुनाता रहो है, हुई का बाबरी कुप्ता ने खाया हुई, जो बुराई को दावद दाऊ क्या? भाई यह अपनी भी क्या जिन्दगी है च्यो, का हो यह अच्छी तो है? भाई क्या खाक अच्छी है, दुनिया बेवकूब कहती है अम्मी भी बेवकूब कहती है जो जैसो हुएगो, वैसी तो कहेंगे का मतलब, हम पागल है, बेवकूब है, है? मैंने कब कहिए, तुम तो खुद ही कह रही हूँ तील लगाई की देख भाई लुक्के, मुझा बेवकूब मत कहियो मुझसे ज़्यादा समझदार तो पूरी दुनिया में कोई है ही न अच्छो? आ जी, मेरी एक कहानी सुन ली न भाई गुरू मान लेगा गुरू, पेर पकड़ लेगा उसी दिन मैं तेरे पाम पकड़ांगो, अपना काम कर तेल लगाई की अच्छा है काम कर, मैं अपनी सुना हुआ, तू अपनी सुना आप पता चल जाएगा, कौन गुरू है और कौन चेला ठीक है, तो सुना तेल लगाई की, सुन एक बार मैं साइकिल पे जा रहा था साइकिल पे, तो पे ही साइकिल, और नहीं तो क्या, दो पे ये वाली थी, दो पे ये वाली ए भाई, तू पागल समझ रहे हो, तेल लगाई के कैसे, साइकिल में दो पे ये हो ये, तेल लगाई के देख भाई लुक्ते बीच में मत बोलीए हां बिलकुल मत बोलीए फीर ठीक है आगे बता हां तो मैं साइकिल पे जा रहा था ठीक मैंने पीछे मुड़ कर देखा चांत मेरा पीछा कर रहा था चांत हां हां चांद पर मैं भी पूरा हूं उ कैसे मैंने साइकिल तेज कर दई अच्छो हाँ जी फिर फिर का चांद ने भी अपनी चाल बढ़ा दई फिर का होयो तेल लगाई के फिर का होयो मैंने एक फत्तर उठाया फत्तर जाने न फत्तर मैंने एक फत्तर उठाया और चांद को दे मारा फिर फिर क्या पत्थर का चांद को लगना हुआ चांद जमीन परागरा बस अब इत्ती बड़ी बात बताई और तु मुह बना रहा है बड़ी बात को कोई तेने तीन ना मार दियो हमने दो दो इद मनमाई है चांद थे पताओ तो को तेल लगाई के बही ये साल में दो इद तो वैसे ही मनाई जाती है तेने कौन सा नाया काम कर दिया ए सुना और कैसे है सुन तो सही सुना पहले मुए पतंग उड़ाने को बहुत सौन को तिल लगाई के पतंग की डोर मेरे हाथ माई समझो पतंग मेरे इसारे पर नासने लगी तिल लगाई के बहुत खूब बहुत खूब तू पागल समझ रहे हो हमें है भई बहुत जिसके हाथ में पतंग की डोर होगी पतंग तो उसे के सारे पर चलेगी मैं तो जब जानू जब कटी हुई पतंग को अपने सारे पर चला के दिखा दे वो बता जो बताने वाला था सुनले इद को सो टेमो एक पतंग कटके हमारी छत पाए के गिर गई तिल लगाए के मैंने पतंग लूटने को जैसे ही सिर मुझेर ते बहार निका रहे हो हलो मचगो तिल लगाए के के चांद निकलाए हो चांद निकलायो तेरी जुगार जैसी सकल है देख के अल्ला मज़को भाई बहुत ठीक सकल ना चांद यी चांद को देखते लगाए के या चांद ने दो फिराईद मनवाई है वा बेटा फैंकने में तो तू भी मुझसे आ गया मैं इसका बना रहा था ये मेरा बना रहा पर मैं भी बेटा तुससे बड़ा हूँ ऐसे हार नहीं मानूँगा तुझे तो मैं हरा के मानूँगा हरा के हाँ तेरा तो मैं वो हाल करूँगा तू भी याद रखेगा हाँ सारी जिन्दगी याद रखेगा तू चाओ सेख जी निकर गई न हवा मैं भी लुका हूँ तेल लगाए के मोरे बनाने की कोशिस कर रहे माल लई तुम बड़े हो है बड़े तो ठेली पे भी के चाराने के दो तेल लगाए के हाई हाई क्या मैं अंदर आ जाऊं हाँ आ और जा तेल लगाए के हाई नाराज क्यों होते हो मैंने तो बस अंदर आने के लिए ही तो पूछा है तुम्हे पूछने का ज़रते तेल लगाए के तुम्हे आने तो तो वानिवना रोक्यो तो हम कैसे रोक लेंगे तेल लगाए के आप गुस्सा मत करो गुस्सा करना बुरी बात है तुम जा रहो है न तेल लगाए के सेख जी या ते कह दो मोते दूर रह अरे गुस्सा मत करो भाई गुस्सा मत करो ये हमारे महमान है महमान हाँ वही तो गुस्सा अच्छी चीज नहीं है अब तुम जाओ यहां ते तेल लगाए के सेख जी या बुराई को निकारो जल दीते मैं भी यहां बैठने नहीं आई मैं तो यह बताने आई हूँ बार एक मोहतरमा खड़ी है उन्हें अंदर भेज दू या वापस भेज दू मोहतरमा भेज अंदर भेज आओ आओ बैठो कैसे आना हुआ काफी ढूणने के बाद मालूम हुआ कि आप लोग यहां है आप दोनों तो बस गया भी हो गए आपने मुझे हिरोईन बनाने का वायदा किया था मैं तो इंतजारी करती रहे बस कहानी पर काम चल रहे है हाँ जैसे ही कहानी पूरी होती है फिल्म बनाना शुरू कर देंगे और आपको हीरोईन बना देंगे हाँ अभी तक कहानी भी नहीं लिखी वैसे है कौन सहब जो इतनी धीमी गति से कहानी लिख रहे है एक मेरे दोस्त है दोस्त, यहीं बुलेंसर में ही रहते है राणा जी बहुत अच्छी कहानी लिखते है बहुत अच्छी बस पूरी होने वाली है सेख जी से मीठी मीठी बात ही कर रही है अभी तबे में नो समझरी होगी लुक्वा ना जाने अगर मगर बोलनी आपको एक बात बताओं हाँ हाँ क्यों नहीं बताओ बताओ जरूर बताओ ओए इस्ते ना मुझ्ते बता जब मैंने कह दी तुस्ते जब से आपने मुझे अपनी हिरोईन बनाया है तब से मुझे तो ख्वाब भी बस आपके फिल्मों के आते है हाँ मैं ख्वाब में देखती हूँ मैं आपके फिल्मों में काम कर रही हूँ हाँ और हर रोज एक नई फिल्म बना रहे है आपका नाम दुनिया में चार और फैल रहा है सेख जी की ये फिलम सेख जी की वो फिलम वैसे आपने अपनी फिलम का नाम क्या रखा है ओए फिलम का नाम मैंने धरो तिल लगाई कि सेख जी तो पैशन लगा रहे है और डारेक्टर है हीरो ना है फिलम का हीरो मैं हूँ मैं नहीं मैं हूँ मैं हूँ मैं हूँ मैं हूँ तेल लगाए कि आप दोनों लड़ो मत दोनों हिरो बन जाओ मैं दोनों की हिरोईन बन जाओंगी ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है क्यों ना मैं अकेला ही हिरो बन जाओं हाँ क्यों ना मैं अकेला ही हिरो बन जाओं तेल लगाए कि कैसे पागल है जो मेरी चाल नहीं सम फजो बस लुक के से अलग अकेले में उससा मिलूंगा समझाऊंगा उससा मनाऊंगा मानेगी तो ठीक है बरना मैं कौनची फिलम बना रहाऊं मैं तो कूँ समझाऊं तू सुन मेरी प्यारी तू आजा बाहों में खिल जाय के सरक्यारी अरीनिक आजा बाहों में खिल जाय के सरक्यारी अंगूठी सोने की लाउं सभी श्रंगार में दिलवाऊं अंगूठी सोने की लाउं सभी श्रंगार में दिलवाऊं तो पूसाडी लेने मैं दिल लीखू जाऊं मैं तो पूसाडी लेने मैं दिल लीखू जाऊं मैं तो पूलाए गंगों चोली जै पुरवारी अरीनिक आजा बाहों में खिल जाय के सरक्यारी अरी तू प्राणन ते प्यारी मेरी अब बन जा घरवारी तेरी मेरी जोडी होईगी सबते न्यारी दोले बालक घर में खिल जाय के भुलवारी अरीनिक आजा बाहों में खिल जाय के सरक्यारी अरीनिक आजा बाहों में खिल जाय के सरक्यारी अरीनिक आजा बाहों में खिल जाय के सरक्यारी कहूं में तोते समझाए गें कही ओ मतलुक काते जाय के अरीनिक आजा बाहों में खिल जाय के सरक्यारी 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 अरीनिक आजा बाहों में खिल जाय के सरक्यारी